तो दोस्तों, आज मेरे गाँव में दूसरा दिन है। आज देखते थे सुबह से ही बारिश हो रहा है बहुत तेज़, इसलिए आज ठंड भी कुछ ज़्यादा ही है तो मैं टोपी वोपी पहन के निकल गया, क्योंकि घर में ऐसे मन नहीं लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे अपने दोस्तों को बुलाने गया, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे गाँव में कुछ इस तरह से आपको कुआँ देखने मिलेगा जो कि घेरा हुआ है, देख सकते हैं। तो मैंने अपने दोस्त से पूछा तो उन्होंने बोला कि बच्चे वगैरह गिर ना जाए, इसलिए ऐसे इसको घेर के रखा जाता है, बट पानी वगैरह इसमें नहीं था, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं ये हमारे यहाँ पे पानी वगैरह हो रहा है, पूरा कीचड़ वगैरह हुआ हुआ है। यहाँ पे जैसे दोनों भाई मेरे हैं, हम लोग बाइक से जा रहे हैं मार्केट। यहाँ पे देख सकते हैं मंदिर है जिसमें कि यहाँ पे सांप का एक छवि बना हुआ है, देख सकते हैं। मार्केट का मिठाई दुकान देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं बतासे भी यहाँ पे मिठाई दुकान में मिलते हैं, देख सकते हैं। तो हम लोग ने घर के लिए भी थोड़ा सा मिठाई वगैरह लिया। ये हमारा मार्केट का नज़ारा है और जैसे पूरा कीचड़ कीचड़ हुआ है और बारिश भी हो रहा है। यहाँ पे मेरे भाई लोग ने सिम ले रहा था, ठीक है। सिम वगैरह लेने के बाद उसके बाद हम अपने घर की तरफ निकलते हैं। घर में देखते हैं कि दादी क्या कर रही हैं, ठीक है। तो घर आते ही देख सकते हैं यहाँ पे दादी हमारा खाना बना रही है। यहाँ पे सब सब्जी वगैरह मैंने लेके आया था मार्केट से और ये मयंक और रानी वहाँ पे मस्ती कर रहा है। मयंक हमेशा परेशान करते रहता है, ठीक है। दिन पर दिन बक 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 करते रहता है, दिन भर बक बक करते रहता है। उसको मैं हेलो बोलने बोल रहा हूँ तो हेलो बोल भी नहीं रहा है, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं ये है हमारा बाहर का नज़ारा, जो बरामदे का नज़ारा है। पुराने ज़माने का घर है, यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने सिलेंडर को ऐसे चेन से बांध के रखा है ताकि कोई लेके भाग ना जाए। रात को हम लोग सोए रहे, यहाँ पे देखे सिलेंडर गायब हो गया है, देख सकते हैं। ये हमारा कुछ इस तरह से चाचा ने इस साल ही पेंटिंग करवाया है और यहाँ पे जैसे बाइक भी रखा हुआ है, जो कि मुझे चलाने का तो मन है लेकिन बाइक ख़राब पड़ा हुआ है। ये देख सकते हैं यहाँ मेरा बेड है, ये कुछ इस तरह से मेरा रूम का देख सकते हैं जिसमें मैं रहता हूँ। यहाँ पे देखते हैं मैंने कल ये मोटिंग टांग के रखा था, ये पता नहीं कैसे उल्टा हो गया। उसके बाद दादी रोटी बना के गई थी तो मैंने सोचा एक अंडा का ऑमलेट बना लूँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने खुद से ऑमलेट बना के। और आपने ये गांव में तो देखा ही होगा, शहरों में तो भाई साहब ये कहाँ देखने मिलता है। जी हाँ, इसको बोलते हैं खटिया। जी हाँ, कुछ इस तरह से ये खटिया है, इसमें सोने में बहुत मज़ा आता है, लेकिन अब शहर वगैरह में तो देखने मिलता नहीं है। और यहाँ पे जैसे गाँव के घर में कुछ इस तरह से सीलिंग वगैरह रहता है, बहुत ही मस्त जगह है, लेकिन मज़ा आ रहा है यहाँ पे रहने में। दो दिन बाद हम लोग निकल जाएंगे, उसके बाद ये गांव को बहुत मिस करेंगे, उसके बाद पता नहीं कब आना हो।